गोभी की सब्जी खाते खाते बोर हो गए हैं तो चलिए आज बनाते हैं गोभी के बहुत ही करारे टेस्टी पकौड़े की रेसिपी। बनाना जितना ही आसान है, खाने में उतना ही ये टेस्टी लगता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आने पे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसके लिए मैंने ले लिया है एक गोभी, जिसको कि ऐसे टुकड़ों में काट लिया है और कोशिश करेंगे कि जो गोभी के टुकड़े हैं ना वो सब एक साइज़ के हो, थोड़े बहुत छोटे बड़े हो तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा कोई छोटे कोई बड़े नहीं होना चाहिए। अब इन सारे गोभी को अच्छे से मैंने धो लिया था। उसके बाद ले लेंगे एक बर्तन में और उसमें डालेंगे हम लगभग एक से डेढ़ गिलास पानी और साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसको हम सिर्फ दो मिनट के लिए उबालेंगे, यानी कि पानी में जैसे ही उबाल आना शुरू होगा वैसे ही गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यानी कि गोभी को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, ओवर नहीं, ओवर कुक नहीं करना है। तो सबसे पहला ध्यान जो है gobhi ke pakode में हमें ये रखना है। यदि गोभी टूटने लग जाएगी तो फिर सारा पकौड़े ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बस जैसे ही पानी में उबाल आया ना, हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इस गर्म पानी में से निकाल के एक छन्नी में रख लिया है। इनकेस यदि आपका गोभी ज़्यादा पक गया है दो मिनट से ज़्यादा तो आप इसमें ठंडा पानी डाल दें ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। तो हमारा गोभी तैयार है, उसको रख दिया है हमने। अब एक हम मसाला बनाएंगे जिसके लिए हमने लिया है ढेर सारा धनिया का पत्ता, साथ ही लिया है थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा अदरक और दो हरी मिर्ची ली है। इसको हम बिना पानी का दरदरा पीस के तैयार करेंगे। इसकी हमें चटनी नहीं बनानी है, बस इसका पेस्ट जैसा बनाना है, बिल्कुल इस तरह से। अब इस गोभी को हम एक बड़े से थाली में निकाल लेंगे और उसमें हम डालेंगे अपनी जो ये हरा मसाला है इसको। इसे इस पकौड़े में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और यूनिक फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे हमने लगभग दो बड़े चम्मच इस मसाला के ले लिया है। उसके बाद लिया आधा छोटा चम्मच धनिया का पाउडर, एक चौथाई चम्मच लिया काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच लेंगे गरम मसाला, थोड़ा सा अजवाइन भी लिया है क्योंकि गोभी जो है थोड़ी सी पचने में दिक्कत होती है तो अजवाइन से सही रहेगी। फिर लाल मिर्च का पाउडर लिया है और साथ ही लेंगे हम यहाँ पे दो से तीन चम्मच चावल का आटा, दो बड़े चम्मच चावल का आटा लिया है। इससे gobhi ke pakode सुपर क्रिस्पी बनते हैं। उसके बाद लिया हमने तीन बड़े चम्मच बेसन। अब ये मसाले सारे हमने सूखे लिए हैं, स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। अब क्या करेंगे कि इन सबको अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे ऊपर ऊपर से, उसके बाद इनको हम गोभी के ऊपर अच्छे से कोट करेंगे। पानी बहुत ज़्यादा यूज हमें नहीं करना है, तो लगभग एक चम्मच पानी हमने डाला है और अच्छे से सारे मसालों को गोभी के ऊपर अच्छे से कोट कर देंगे। यदि आपकी गोभी ओवर कुक हुई रहेगी या फिर ज़्यादा पकी रहेगी ना तो इस समय टूटने लगेगी, तो बस ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे गोभी को ज़्यादा नहीं पकाना है। और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। फिर बाद में याद आया कि थोड़ी सी हल्दी पाउडर यहाँ पे ऐड कर देंगे ताकि ये देखने में भी थोड़ी अच्छी लगे। और यहाँ पे इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों से। तो बस इस गोभी को, मसाले को मिक्स करने में टोटल हमने दो से ढाई चम्मच पानी का यूज़ किया था। तो ध्यान रखेंगे कि बहुत ज़्यादा पानी हम नहीं लेंगे इसको मिक्स करने के लिए। तो ये देखिए गोभी में अच्छे से सारे मसाले कोट हो चुके हैं। अब हम चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल को गर्म कर लिया अच्छे से, उसके बाद फ्लेम को मीडियम पे रख लेंगे और एक एक करके gobhi ke pakode को इसमें ऐड करते जाएँगे। बस ध्यान रखना है कि इस gobhi ke pakode को लो फ्लेम पे हमें नहीं फ्राई करना है क्योंकि ये जल्दी पक जाती है। ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट तो गर्म पानी में ही ये पकी हुई रहती है और जब हम इसे तेल में फ्राई करते हैं तो ये आसानी से जल्दी कुक हो जाती है। तो फ्लेम को लो पे नहीं करेंगे नहीं तो ये बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा और खाने में ये बिल्कुल नरम सी लगेगी। तो इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे ताकि ये पकौड़े जो है वो क्रिस्पी बने और तेल भी इसमें एब्जॉर्ब ना हो। तो जो दो पकौड़े हमने शुरू में डाले थे ना, तेल ज़्यादा गर्म होने की वजह से वो पहले फ्राई हो गया तो उसको हम निकाल के प्लेट में रख लेते हैं और बाकी पकौड़ों को अच्छे से हम उलट पुलट करके अच्छे से कलर आने तक, क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो आप यदि प्याज के आलू के पकौड़े खा खा के बोर हो गए हैं फ्रेंड्स, या फिर गोभी का अभी सीज़न ऐसा चल रहा है कि सब्जी या फिर उसकी खा खा के ना लोग बोर हो गए हैं, तो इस पकौड़े को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा शाम के स्नैक्स में या फिर सुबह के ब्रेकफास्ट में बहुत ही ज़बरदस्त लगती है और बिल्कुल यूनिक सा टेस्ट आता है। तो ये लीजिए हमारे gobhi ke pakode के साथ साथ हरा धनिया की चटनी तैयार है। इसके साथ गजब का ये टेस्टी लगता है और ये देखिए कितने क्रिस्पी और करारे ये पकौड़े बनके तैयार हुए हैं। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी अपना कीमती फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स इसी तरह की नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक।